आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मजा आ रही है कि नहीं? बढ़िया साउंड है ना? Thank you यार, वैसे आप लोगों की वजह से ये साउंड आया है। <laughs> तो भाई हम बात करेंगे यहाँ पे, चाइना ने प्रोटेस्ट लॉन्च कर दिया है, तो मुझे भी बड़ा मजा आ रहा है। मैंने नया लैपटॉप लिया है, मेरे पास ऑलरेडी दो लैपटॉप्स हैं, ये तीसरा लैपटॉप है मेरे कलेक्शन में, लेकिन पता नहीं वो आ, क्या प्रॉब्लम आ गई थी लैपटॉप में, क्या हो गया था, बट मैंने इस बार सबसे हाई क्वालिटी लैपटॉप लिया। अच्छा, मैंने ये लैपटॉप का वीडियो अपने व्लॉगिंग चैनल पे डाला है, ठीक है ना। ये मेरा जो व्लॉगिंग चैनल है ना, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब करो भाई। व्लॉगिंग चैनल पे आपको वीडियो मिल जाएगा। और हमारे शानदार कोर्सेज आते हैं यार, कब अवेल करोगे? NCERT पे तो थर्टी परसेंट हम सेल चला रहे हैं, ठीक है, तो आप ज़रूर NCERT Courses जो हैं वो अवेल करें। तो चाइना की मिलिट्री ने यही बोला है कि देखो भाई, हम ये तो बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारे जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है जनरल बिपिन रावत, उन्होंने चाइना के लिए बोला है कि भाई चाइना बिगेस्ट Security Threat है। इसी बात पे चाइना भड़क गया है। आपको पता ही है कि चीन और भारत में जो दूरियाँ हैं वो बढ़ती जा रही हैं, काफी दूर दूर जा रहे हैं दोनों। हालाँकि अभी चाइना में कोविड की अगली वेव जो है वो आपने देखा कि बैंड बजाए हुए है, इसमें चाइना की बुरी हालत है। और पूरी दुनिया में को ये लग रहा है कि भाई देखो फिर से कहीं ऐसा ना हो कि सप्लाई डिसरप्शन हो जाए, जैसे पिछली बार हुआ था ना। हम भी चाइना पे काफी हद तक डिपेंडेंट है भाई। एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, जो कि दवाई में सबसे इंपॉर्टेंट होता है, सत्तर परसेंट तो हम चाइना से ही मंगाते हैं, है कि नहीं? तो चीन और भारत में ये शुरू हुआ दोस्तों डोकलाम से, और उसके बाद फिर डोकलाम तो चलिए पुराना हो गया, लेकिन फिर पंगोंग सो लेक, ये पिछले साल इतना बड़ा क्राइसिस बढ़ गया। ये इधर कोविड नाइनटीन फैला हुआ है और इधर एक क्राइसिस कि अब वो कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है। ढेर सारी टॉक्स हो चुकी हैं, थर्टीन राउंड ऑफ टॉक्स, लेकिन अभी भी कुछ खास सोल्यूशन निकला नहीं है। तो जनरल बिपिन रावत के जो कमेंट है, उन्होंने यही बोला है कि भाई देखो ऐसा है कि भाई भारत तो बहुत अच्छे से बिहेव कर रहा है, लेकिन चाइना जो है it is biggest security threat, बहुत बड़ा थ्रेट है। अब पीपल लिबरेशन आर्मी के सीनियर कर्नल वू कियान ने कुछ बोला है। उन्होंने बोला है कि भाई देखो जो General Rawat ने बोला है ना, that is highly irresponsible and dangerous, खतरे की घंटी है भैया, ऐसा कैसे बोल सकते हैं? इंडियन ऑफिशियल्स ये बोल रहे हैं कि चाइनीज मिलिट्री थ्रेट है बिना बात के। क्या हम थ्रेट है? क्या वाकई आपको लगता है कि चाइना की मिलिट्री एक थ्रेट है? नहीं। बेकार में ये बार बार बोल के साबित क्या करना चाहते हैं, ये चाइना ने बोला है। भारत और चीन के लीडर्स थ्रेट नहीं है, and it is the violation of strategic guidance, ये वॉयलेशन है।
ये तो जियोपॉलिटिकल कॉन्फ्रंटेशन है and it is irresponsible and dangerous. अब चाइनीज मिलिट्री के स्पोक्स पर्सन ने क्या बोला है कि भाई इंडियन ऑफिशियल्स कई बार ऐसा बोल चुके हैं, ऑन मेनी ओकेजन्स ऐसा पिछले महीनों में बोल चुके हैं। ये एल ए सी और पे मतलब यही कि चाइनीज मिलिट्री पे लगातार आरोप लगाते रहे हैं कि हमने ये सब किया, तो ऐसा तो होगा नहीं। ये बोलते हैं कि हमने अपने ट्रूप्स जो हैं वो बॉर्डर पे तैनात कर दिए हैं, हमने डिप्लॉय कर दिए हैं, बट ऐसा नहीं है। मॉडर्न हथियार हमने कोई ऐसा सच तो लगाए नहीं है, हम तो अपनी टेरिटरी में जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं। तो ये तो बायलैटरल अंडरस्टैंडिंग्स को खत्म कर रहे हैं। भाई थर्टींथ राउंड ऑफ टॉक्स अक्टूबर में खत्म हो गई, कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। अभी डी एस्केलेशन, अच्छी बात यह कि डिप्लोमेसी का रास्ता खुला हुआ है। General Rawat ने इससे पहले भी बोला था ना, पिछले महीने भी बोला था कि डिसएंगेजमेंट तो हो गया है, लेकिन अभी डी एस्केलेशन नहीं हुआ है। De escalation it is far off, far off possibility. कि अभी आने वाले समय में तो ये जो तनातनी है ना, ये कम नहीं होने वाली। फिर भी चाइना, उस समय भी चाइना भड़क गया था, ऐसे थोड़ी ना होता है। चाइना के ऊपर अभी ये भी आरोप लगा था ना कि भाई भारत में इन्होंने विलेजेस बना लिए हैं, गाँव में सौ घर बना दिए, अरुणाचल प्रदेश के गाँव में सौ घर बना दिए। फिर भारत इंडियन आर्मी ने क्लैरिफाई किया था, नहीं यार ये 1958 से ही बने हुए हैं, ये अभी के नहीं है, ये उन्नीस सौ अट्ठानवे अट्ठावन से इन्होंने बनाए हैं, तो बहुत पुराने हैं। लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि चाइना धीमे धीमे इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है, ठीक है, फॉरवर्ड आगे बढ़ता जा रहा है। चाइना यही करता है, कई बार मैंने बताया है। अब इंडियन ऑफिशियल्स ने बोला है कि ये चाइना करता है, जब चाइना से पूछो तो बगले झांकता है, मैंने कुछ नहीं किया, मैं क्या, मैं तो क्रेडिबल एक्सप्लेनेशन अभी तक दिया नहीं है। भाई भारत जो बोल रहा है चाइना के लिए वो तो सही बोल रहा है। जनरल बिपिन रावत ने क्या गलत, गलत बोला? सौ नहीं दो सौ प्रतिशत सत्य है, सत्य है भाई ये कि चाइना जो कर रहा है that is not at all acceptable. China बोलता है कि भाई हमारी फ्रंटियर डिफेंस फोर्स है, हम अपनी नेशनल सॉवरेनिटी और सिक्योरिटी को बचाएँगे, तो भारत भी तो अपनी नेशनल सॉवरेनिटी और सिक्योरिटी को बचाएगा। तुम करो तो सब सही, हम खुद चाहते हैं पीस और ट्रैंक्विलिटी बढ़ी रहे। देखिए सब गोल्डी बेग, ओल्डी बेग रोड जो भारत ने बनाई है, सब उसी का ही, सब उसी के लिए ही चाइना भड़क, भड़क गया है। भारत देखिए लद्दाख एरिया हो गया, आपका अरुणाचल एरिया हो गया, आपका इधर सिक्किम एरिया हो गया, यहाँ पे जो बॉर्डर एरियाज है ना, भारत की B R O, border road, border and road organisation, जो मिलिट्री विंग है, सबसे बेहतरीन, एक दिन में रोड बना देती है ये। तो भारत यहाँ पे रोड्स बना रहा है, यहाँ पे रेलवे लाइंस बिछा रहा है, क्योंकि लॉजिस्टिक्स युद्ध में सबसे इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट होता है लॉजिस्टिक्स, कितनी देर में सप्लाई जाएगी। हम उन्नीस सौ बासठ का युद्ध जीत जाते अगर बहुत जल्दी सप्लाई पहुँच गई होती, लेकिन हम नहीं जीते। इसीलिए भाई एक मिनट, अरे यार, तो इसीलिए यहाँ पे भारत इंफ्रास्ट्रक्चर, भारत इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है, लेकिन हम अपनी टेरिटरी में बना रहे हैं, दूसरों की टेरिटरी में नहीं बना रहे हैं। ऐसा अब यहाँ पे बोल रहे हैं, ये देखिए, there is an old Chinese saying, बहुत पुरानी कहावत है चाइना में, अगर तुम ब्रॉन्ज को एज अ मिरर यूज करते हो, तुम अपने अपीयरेंस को, you can correct your appearance. If you use history as a mirror, you can understand the rise and fall of a state. If you use good people as a mirror, you can understand right from wrong. As neighboring countries, we hope India and China will meet each other halfway and work together to jointly maintain peace and tranquility in the border areas and jointly maintain the healthy development of relations. ये बोला गया है, तो अच्छी बात है भाई। ओल्ड चाइनीज सेइंग है कि अगर तुम ब्रॉन्ज को मिरर की तरह यूज करते हो तो तुम अपने अपीयरेंस को करेक्ट कर सकते हो। अगर तुम इतिहास को मिरर की तरह, शीशे की तरह यूज कर सकते हो, तो तुम rise and fall of a state देख सकते हो। अगर तुम अच्छे लोगों को मिरर की तरह यूज करते हो तो तुम सही और गलत समझ सकते हो। हम और चाइना सब, भारत और चाइना साथ में मिलकर काम करेंगे। अच्छी बात है, चाइना की तरफ से इंटेंट आया है, लेकिन दोस्तों ये इंटेंट खाली बोलने का है, बॉर्डर में जमीनी हकीकत कुछ और है, ठीक है ना। तो ये लेक्चर था। बताओ भाई कमेंट बॉक्स में वॉइस वॉइस सब बढ़िया ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, अब नहीं होगी दिक्कत। एक और सरप्राइज आने वाला है आपके लिए। Thank you so much.